DBT का एग्ज़ाम है परसों, डर लग रहा होगा, टेंशन न हो रही होगी, उससे कुछ कर सकते हो? I don't think so. डर क्यों लग रहा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है, टेंशन क्यों हो रही है, परेशान क्यों हो? एग्ज़ाम इससे पहले भी बहुत सारे आपने दिए हैं और ये भी उसी तरीके का एग्ज़ाम है। जैसे आप दोगे वैसे बाकी लोग भी देंगे, जैसा पेपर आपके लिए होगा वैसे बाकी सभी लोगों के लिए होगा, आपके लिए स्पेसिफिक तो है नहीं। डर उन्हें लगता है, टेंशन उन्हें होती है, परेशानी उन्हें होती है जो मेहनत नहीं करते हैं, जिन्होंने प्रिपरेशन नहीं किया, जिसके मन में खोट है, खुद से झूठ बोल रहा है। वो मन में खोट का मतलब वो खुद ही झूठ बोल रहा है, खुद को इससे ही लॉयल नहीं है कि उसने मेहनत करी कि नहीं करी। खुद को इतने दिनों तक बेवकूफ़ बनाता रहा, समय पास करता रहा व्हाट्सएप इधर उधर फलान ढिकाना पे, और झूठ अपने आप को बोलता रहा कि मैं पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ। जब एग्ज़ाम आ गया तो अब टेंशन हो रही होगी कि अरे यार मैंने तो उस तरीके से पढ़ाई नहीं करी। अगर आपने अपनी बेस्ट प्रिपरेशन करी है, आपने अपना एफर्ट दिया है, तो डरने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपने अपनी बेस्ट तैयारी करी है तो just go and just apply those preparations and knowledges in examination hall. You are going like अपना बेस्ट दो, बस रिजल्ट अपने आप अच्छा होगा। कर्म करो, फल की चिंता मत करो, गीता में भी कहा गया है। तो that is exactly same thing. Mehnat Kiya Hai तो डरने की ज़रूरत नहीं है, अगर मेहनत नहीं किया है तब तो डर लगेगा भाई, और उसका कोई इलाज भी नहीं है। चाहे डर लो, चाहे टेंशन ले लो, चाहे कुछ भी कर लो, उससे एग्ज़ाम अच्छा तो नहीं होने वाला, एग्ज़ाम ख़राब ज़रूर हो सकता है, क्योंकि इन सब से क्वेश्चंस जो होते हैं वो ना अच्छे नहीं बनने वाले हैं। आप एक टेंशन के मूड में, डर के मूड में एग्जामिनेशन हॉल में एंट्री करोगे, आता हुआ क्वेश्चन भी गलत करके आओगे, नेगेटिव करके आओगे, और फिर कहोगे कि अरे ये तो गड़बड़ हो गई। इसीलिए वो जो तीन घंटा है उस तीन घंटे को सही तरीके से यूटिलाइज़ करना है, और यूटिलाइज आप उतना इफिशिएंटली तभी कर पाएंगे जब आप अपने माइंड को काम और कूल रखे रहें। जितना आप कूल रखेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा, जितना आप शांत रखेंगे खुद को उतना आपके लिए बेहतर होगा। जितनी तैयारी हो चुकी है बहुत हो चुकी है, जितना पढ़ लिया है बहुत पढ़ लिया है। एक दिन अपने दिमाग को रेस्ट दीजिए, क्योंकि आप डेली अगर एक्सरसाइज करेंगे, या कहते हैं ना कि अगर आप कंटिन्यूअस एक्सरसाइज कर रहे हैं ना, बीच में ब्रेक नहीं ले रहे हैं, आप डंबल्स मारते जाओ, मारते जाओ, मारते जाओ, पचास डंबल, साठ डंबल, सौ डंबल मारने के बाद आप इतने थक जाओगे कि दोबारा सेट मार ही नहीं पाओगे। और पचास साठ मारने तो बहुत मुश्किल है भाई, नॉर्मली तरीके से मैं बात करूँ, अगर एक सही सेट ऑफ डंबल मार रहे हो तो सही तरीके से। That exactly with the case कि आपको ब्रेक लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप आज भी पूरे दिन भर पढ़ रहे हो, कल भी पूरे दिन भर पढ़ोगे और परसों एग्ज़ाम देने जाओगे उसी पूरे के पूरे दिन भर से ना, तो आपका जो माइंड है ना इतना थका थका फील करेगा कि आपको मज़ा नहीं आएगा। जैसे कि किसी दिन अगर अच्छा फील करना होता तो हमें एक अच्छी नींद की ज़रूरत होती है ना, सो दैट एग्जैक्टली अच्छे रेस्ट की ज़रूरत है, क्योंकि नींद तो उतनी आने से रही कि आप चौदह घंटा सो, अगर आप सो सकते हो तो सो लो, बहुत सबसे अच्छा वही तरीका है। जितना प्रॉपर नींद लोगे उतना आपका माइंड रिलैक्स रहेगा। लेकिन अगर नींद नहीं आ रही है तब भी अपने माइंड को रिलैक्स होने दीजिए, थोड़ा सा कूल रहिए, एक दिन थोड़ा किताबों से दूर रहिए, ताकि आपका माइंड जब रिलैक्स रहेगा अगले दिन जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे तो एक फ्रेश तरीके से काम कर पाएंगे, क्योंकि वो थकान दूर हो चुकी होगी। जो काम किया है इतने दिनों तक उसके लिए थोड़ा सा रेस्ट देंगे तो थकान दूर होगी, तब अच्छे से काम कर पाएंगे। अगर कल भी उसी तरीके से रेस में लगे रहेंगे, परसों भी एग्जामिनेशन हॉल तक लगे रहेंगे, कई लोग होते एग्जामिनेशन हॉल के एक सेकंड पहले तक कॉपी लेके पढ़ रहे होते। अरे भाई रट्टू तोता या इस तरीके से नहीं हो, यूनिवर्सिटी के एग्जाम थोड़ी लिख के आना है, स्किल सप्लाई करनी है। एमसीक्यू या ऐसे क्वेश्चंस का यही तो एडवांटेज है कि आपको लिखना नहीं, आपको दिमाग यूज करना है, और दिमाग तब यूज होगा जब दिमाग सही, स्टेबल, शांत और रिफ्रेश्ड रहेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा रेस्ट दीजिए अपने आप को और थोड़ा सा रिलैक्स करिए। माइंड में जो अगर मेहनत किया होगा, बेस्ट किया होगा, तैयारी अच्छी होगी तो क्रैक करोगे, और नहीं होगी तो भगवान जाने। सो रेस्ट करिए, रिलैक्स करिए and a very all the best to all dear learners. जैसी आपकी तैयारी है वैसा ही आपका रिजल्ट आएगा, और जिस तरीके से आपने मेहनत किया हुआ है उसी तरीके से आपका पेपर भी जाए, मैं यही उम्मीद करता हूँ। क्योंकि I don't like I don't say कि हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि सबका हो जाए, क्योंकि होना तो है नहीं सबका, मतलब कोशिश यही होती है कि हाँ हो जाना चाहिए, बट हाँ मैं हमेशा मेहनत पे यकीन रखता हूँ और मैं यही कहूँगा अगर आप मेहनत किए हैं तो आपको क्वालिफाई करने से कोई नहीं रोक सकता। All the very best, bye bye, take care, will see you in the next video, bye.